आज मैं आपके सामने करंट अफियर प्लस स्टाटिक जिके दोनों का जो कोमन टोपिक है यानि आपका लोक नर्ते से रिलेटेड वो लेकर आई हूँ तो सबसे पहले देखिए मैं आपको एक बात बता दूँ अगर आपको रिजनिंग की तैयारी करनी है तो किसी भी टोपिक की किसी भी चैप्टर की अगर कोई प्रोब्लम है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर एक बार रिजनिंग वाली प्लेलिस चेकेजिए वहाँ वे आपको ह हम लोगों ने योजनाई पहले कर ली हैं, उसके बाद जी आई टैग कंप्लीट कर ली हैं, उसके बाद जो अपोइन्मेंट्स है वो कर ली हैं, और आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ, लोग नर्त्या से रिलेटेड, ठीक है, तो बिना टाइम वे इसके शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास, तो सबसे पहले देखिए, आप सबी को ये रेड कलर में दिखाई दे रहा है, मैंने किनी किनी निर्त्या को, किनी किनी डांसिस को रेड कलर में सर्कल कर रखा है, तो ये आपके क्या है, ये आपके सास्त्रिया निर्त्या, तो ये कितने होते हैं, आपक पूछ चिप्ट के अंदर खुद पूछा गया था इन्हीं सास्त्रिया संगीत में से एक दे रखा था और यह पूछ रखा था कि यह किस टेट का है ठीक है तो यह जो आठो के आठो निर्ट है यह तो आपको याद होने चाहिए उसके बाद जो वहां के लोक निर्टे होते है वो सारी चीजे भी आपको एक बार पढ़ गये जरूर जानी है किसी ने किसी एक्जाम में किसी शिफ्ट में आपको एक कोशन देखने को जरूर मिलेगा तो सबसे पहले नठों के बारे में देखिए आठ होते हैं सबसे पहले कच्ची पूरी जो कुच्ची पूरी होता है ये कहां का है आपका अंधर प्रदेश का है कुच्ची पूरी कहां का है अंधर प्रदेश का तो कैसे याद करोगे कि जो जैसे आंध्र मतलब जो अंध्रे लोग होते हैं वो बेचाय उनको दिखाए नहीं देता तो वो क्या करते हैं कच्छी पूरी ही खा जाते हैं जो पूड़ी होती है हानेगी वो उसको पकाते उनको पता ही नहीं चलता वो पक गई या कच्ची है तो उस कच्ची पूड़ी को ही घा जाते है तो कच्ची पूड़ी किसका है अंद्र प्रदेश का हो जाएगा बिल्कुल इजी था उसके बाद है आपका भरत नाट्यम क्या की बोलेंगे धाल नित्य और म्त्का नित्य भी बोलते हैं और जो शुरुवाति में इसकी नि शुरू किया था वो थे आपके यामिनी क्रिशन मूर्ती यामिनी क्रिशन मूर्ती तो इन्होंने ही इस निर्टे की शुरुवात की थी यह वाली बते हैं से क्लियर हो गई कुछी पुडी की उसके बाद है भरतनाटम तो भरतनाटम आपका कहा का है तमिल लाडू का है भरतना मांक में क्या होता है कई बार कन्फ्यूजन हो जाती है कुचि पुड़ी को तमिलाडू का बना देते हैं भरतनाट्यम को महरास्ट का बना देते हैं ऐसे करके यूँ थोड़ा सा मतलब मायन में पजल होता है तो अगर हम इनको ट्रीक के साथ कर लेंगे तो आप इने कभी भी अगर आपसे पूछ लिया जाए रुक्मनी देवी और यामिनी क्रिशन मूर्ती ये जो यामिनी क्रिशन मूर्ती है ये भरतनाट्यम के भी है और कुचि पुड़ी के भी है तो ये बात आपको याद रखनी है भरतनाट्यम कहां का है आपका तमिलना डुका उसके बाद सत् तो याद कैसे करोगे जैसे कुछ भी कर लो मतलब जैसे देखो हम रात सोते हैं जब गर्मियों में शाम को सोते हैं तो अकास में तारे जल्दी निकलाते हैं तो वहाँ पे आपने एक सब्तरीसी देखा है साथ तारो का समू होता है मैं तो कई बार देखती हूँ उनको जो साथ तारो का समू होता है वो शाम के टाइम में यानि रात को ही दिखने लग जाता है तो शाम सथ, सब्त्रिसी कब दिखाई देता है, शाम को ही दिखाई देने लग जाते हैं, तो वहां से याद कर ले ना, शत्रिया है असम का, एक्जाम के अंदर पुछा भी कया है, पुछा आगे भी जाएगा, याद कर ले ना अच्छे से, ओडीसी ट्रिक बनाने की जूरती यह नहीं है ODC कहां का है UDISA का है और इसके जो अगर केल उच्रण महापात्र के बारे में पूछ लिया जाए तो यह कौन से नर्ट तक है यह है आपके ODC के उसके बाद है कथकली क्या बोला मैंने कथकली तो कली किसकी होती है करेले की किसकी कली होती है जो करेला होता वो करेले जबसे दिन अब है करेला करेले की कली उसके बाद यहां पर देखो एक गाले के जो यह हौती जो मिलान है गाले से करेले तो के हयातोग क्थक उसके बाद है कथकली अगर आपसे option में पूछ लिया जाए कि ऐसा कौन सा निर्टे है जिस पर मतलब अच्छाई पर जो अच्छाई की बुराई पर जीत होती है उसके उपर वो निर्टे किया जाता है तो वो आपका कथकली उसके बाद ये निर्टे आपने अगर देखा होगा तो इसके अ मोहिनी अटम कहां का है आपका ये भी आपका केरल का है मोहिनी अटम कहां का है ये भी केरल का है ये आपके विष्णू बश्मासूर और शिव की कहानी है कैसे है आप सभी जानते हैं कि एक बार बश्मासूर ने क्या किया था शिव की तपश्या की थी ना फिर शिव जी पर ऐसा वर्दान दे दो कि मैं जिसके उपर भी अपना यूं हाथ रखूं तो वो एकदम से भश्म हो जाए ठीक है तो जिव जी मान गे तो उन्होंने क्या किया उन्होंने वर्दान दे दिया कि तो ठीक है आज के बाद जिसके उपर भी हाथ रखेगा वो भश्म हो जाएगा फ फिर शिवजी बोले कि हाथ किसके उपर रखे देखो गया तो कोई है यह नहीं तो भश्मा सुर ने क्या गुआ कि आप तो हैं तो इतना सुनते ही सिवजी पता था शिवजी को कि अगर यह मेरे उपर हाथ रखेगा तो मैं भश्म हो जाऊंगा सिवजी भाग पड़े उसके पाद क्या हुआ आगे उन्हें विश्णु मिले कौन मिले विश्णु विश्णु को उन्हें अपनी सारी बात बताई कि यू यू मैंने किसी को वरदान दे दिया और अब वो मेरे उपर ही उसका ट्राइल करना चाहता है तो फिर विश्णु जी ने क्या किया मोहीनी का आतियों सिर के उपर कर लिया और वहीं पर भश्म हो गया और वहीं से उसका नाम क्या पड़ा भश्मा सुर्ख पड़ा इतना क्लियर है तो बस यही है मोहिनी अटम किस ने किया था भगवान विश्णुन ने किया था मोहिनी नाम क्यों पड़ा क्योंकि मोहिनी का रूप धार करके डांस किया था उसके बाद हेमा मालिनी शिरी देवी और भारती शिवाजी ये भी किसीज की डांसर है ये भी आपकी मोहिनी अटम की डांसर है कर लोगे यह वाला याद कोई दिक्कत नहीं है उसके बाद है आपका कथक तो कथक कहां का है वही यह आपके उत्र भारत का ज नहां का कौन सा है, कथक है आपका, और पंडित बिर्जु महाराज पूछ लिया जाए, राधाकेशन पूछ लिया जाए, रच्छु महाराज और सितारा देवी, ये चारो ही एक्जाम के अंदर पूछे गए है, तो ये किस दान्से सम्मद रखते हैं, कथक से, बिर्जु महा पूरी डान्स करती है, एक जैसा, ठीक है, तो याद रख लेना, जाबिरी बहनों का सम्मद का, कौन से डान्से है, मनी पूछी से, होगे भी आपके, ये यह वाले थे आपके आठ डान्स, तो ये तो थे आपके शास्तिया डान्स, जो की आठ हैं, पूरे इंडिया के अंद और 99% examiner इन ही में से पूछेगा 99% चीक है और 1% अगर किसमत थोड़ी सी यूँ होगी तो ये जो बाकी बचगे इन में से कवर हो जाएंगे तो देखो फटा फट देखिया आप कोई जरूरी है इनको बस नजरों में से उतारना है जारखंड के है वही चव, सर्भूल, कर्मा, डांगा, विदेशय और सोहराई ये हैं आपके जारखंड के लोखनिर्त्या उसके बाद उत्राखंड के है कजरी, गडवाली, कुमायू, जोरा, चपादी और रासलीला ये हैं आपके उत्राखंड की उसके बाद आंधर परदेश का कुछी बुड़ी आपको 110 परसंट याद रखना है घंटा मरदाला, कुमी, छड़ी, सिद्धी, मदूरी ये हैं आपके आंधर परदेश के उसके बाद चथिस गड़ के पंडवानी, पंडवानी निर्टे याद रखना भी पंडवानी निर्टे याद रखना चथिस गड़ का है पूच सकता एक्जामिनर पंडवानी, छथिस गड़ फिर है गोडी, कर्मा, जूमर, डागला, पाली, टपाली, नवारानी और दिवारी तो ये कहां के है आपके चथिस गड़के है उसके बाद हिमाचल परदेश के धमान, छपेली, महातु और डफ डफ वाला मोस्ट इंपोर्टेंट है भी कहां का है ये हिमाचल परदेश उसके बाद है तमिल लाडुगा भरतनाट्यम हो गया और कोलट्टम नामसी कोलट्टम, अत्टम, पट्टम ये सारे चिज़ए कहां के होती है कि टमिल लाडु के होती हैं तो हो जाएगा उसके बाद असम का बी χू बी χू भी मौस्ट इंपोर्टेंट है याद रखोगे nat फुञा भी मौस्ट इंपोर्टेंट है एक बीहुका, तो वो वखुरूंबा ये भी चुवा, ये भी काहां का उडिशा का भी छवॉर सवारी ये भी आप याद रखोगे, केरल का है और कथकली, ये भी याद रखोगे कोल अटम तमिल नाडु का है ओटम केरल का है कन्फ्यूज मत हो जाना कोल अटम तमिल नाडु का ओटम केरल का उसके बाद है आपका ये मोहिनी अटम बगार ये सारे कर लोगे आपका थकर लोगे उसके बाद आपका मणी पुरका है नट राज क्या है नट राज को है न जैसे नट राज होता है ये सरकल मत करना सास्त्रिय संगीद नहीं है ये नट राज इसको आप मणी से रिलेट कर लो कि नट राज के पास क्या है मणी है तो नट राज के पास क्या है मणी है उसके बाद गुजरात का गरबा ढांडिया रासलीला टिपानी भवई गुजरात के भी आप सारे राद करोगे क्योंकि गरबा भी पुछा जाता है डांडिया भी रासलीला भी ये सारे कहां के है गुजरात रासलीला रात के टाइम पे होती है डांडिया इसी को तंडे के गंगोरोन, पनीहारी, ये सारे इस्के हैं राजस्तान के, ये तीन-चार сп्वेट है इनके तो आप सारे ही अध्ल करकी ले जाओ, तो बैस रहेगा, उसके बाद करनाटक का यक्सगान, most important करनाटका में और एक भी नें लेक circulating यक्सगान इक्जाम में आया भी है, important भी है तो इसलिए यक्स गान कहां का है, करनाटक का यक्स गान, गान कहां पे, जैसे किसी जीज गाना सुनाना तो कहां पे जाके सुनाओगे, कानों में जाके सुनाओगे न करना, कानों में जाके सुनाओगे, गान, गाना यक्षगान करनाटक का नागलेंड का है चोंग पंजाब के डफ और भांगडा भांगडा का सभी को पता है और धमाल और गिदा गिदा भी सभी को पता है पंजाब का है उसके बाद है गोवा का मांडी ये मंडी वाला है न भी ये एक पर पुछह गया था exams के अंदर, तो gova का Mahondi निर्था, ये भी आप अच्छे से याद करोगे, अरुना चल पर्देश का है, मुखोटा और युद, अरुना को क्या बहुत है है, कि अरुना चल मुखोटा पहन चीज़, यूद करते है तो खोटा और यूद कहा के यह रूणा चल पर देश के महारास्टर का लावनी और नक्टा यह दोनों भी इंपोर्टेंट लावनी जैसे सिरियल वगरा देखते हो तो यह लावनी यह तो वहाँ पर अच्छे से मनाया जाता है ना यह निर्ते दो किया जाता है और नक्ता है यह भी कहा का है महा रास्टर का है तो यह सारे लोग निर्ते आपके सामने थे अगर निर्ते से रिलेटिड कोई कोशन एक्जाम में आता है तो 100% इनी में से देखने को मिलेगा तो यहां तक अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसे शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाए, यहां तक वीडियो देखने के लिए थैंक्यू, have a nice day.